तो Maggi Omelette बनाने के लिए सबसे पहले हम Maggi बनाकर रेडी करेंगे। तो इसके लिए एक पैन में मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब इसमें हम एक छोटे साइज़ के प्याज को बारीक बारीक काट के डालेंगे। थोड़ा सा इसमें ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, साथ ही इसमें हम अपने पसंद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च भी डालेंगे। यहाँ पे आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं और जो भी आपको पसंद ना हो उसे आप पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। आप इसमें बारीक कटे हुए बीन्स, गाजर, मटर जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो ना आप इसमें डाल सकते हैं। और हमें इन सब्जियों को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हाई फ्लेम पर दो मिनट ही फ्राई करेंगे। देखिए थोड़ी देर में ही प्याज का कलर चेंज होना स्टार्ट हो चुका है, तो इससे ज़्यादा इन सब्जियों को हम फ्राई नहीं करेंगे। तुरंत इसमें हम पानी ऐड करेंगे। और यहाँ पे हमें ड्राई Maggi बनाना है, तो पानी आप हिसाब से ही डालें, जितना पैकेट पे लिखा हो बस उतना ही पानी डालें। तो एक पैकेट Maggi के लिए मैंने यहाँ पे करीब 210 ml पानी डाला है। और अब इसमें हम ये एक पैकेट Maggi का डाल देंगे। तो Maggi को बिना तोड़े ऐसे साबुत ही डाल देंगे ताकि Maggi जो है ना वो लंबे लंबे से बने। और Maggi के साथ ये जो टेस्ट मेकर आता है ना वो भी हम पूरा का पूरा डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे। देखिए थोड़ी देर में ही पानी में उबाल आना स्टार्ट हो चुका है और Maggi भी सॉफ्ट होकर अलग अलग हो चुके हैं। तो अब यहाँ पे गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और इसे करीब तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे या फिर जब तक कि Maggi पूरी तरह से अच्छे से पक ना जाए और इसमें जो भी पानी है ना वो पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए। थोड़ी थोड़ी देर पर इसे हम चलाते भी रहेंगे ताकि ये सभी तरफ़ से एकदम अच्छे से पके और नीचे से ये चिपके भी नहीं। ये देखिए अब ये Maggi पूरी तरह से बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। इस रेसिपी के लिए हमें बिल्कुल इस तरीके का ड्राई Maggi ही बनाना है। अब इस Maggi को हम साइड में रखेंगे और ऑमलेट बनाने की तैयारी करेंगे। तो ऑमलेट बनाने के लिए एक बाउल में हम दो अंडे को तोड़कर डालेंगे, या फिर आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग पैन की साइज़ अगर बड़ी हो तो उस केस में आप एक बार में तीन से चार अंडे का भी ऑमलेट बना सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, साथ ही इसमें हम थोड़ा सा ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे, थोड़ा सा इसमें ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डालेंगे, तो नमक आप हिसाब से ही डालिएगा क्योंकि Maggi में ऑलरेडी नमक होता है। अब एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम ये काली मिर्च पाउडर डालेंगे और किसी भी फोक, स्पून या फिर विस्कर की मदद से अंडे को एकदम अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और अब ये पूरी तरह से ऑमलेट बनाने के लिए रेडी है। तो इसके लिए एक पैन को गर्म करके इसमें करीब हम एक छोटी चम्मच तेल डालेंगे और इसे हम पैन के चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे ताकि ऑमलेट जो है ना वो नीचे से चिपके नहीं। थोड़ी देर में ही तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब इस मिक्सचर को हम पैन में डालेंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम लो टू मीडियम रखेंगे। इसे हमें हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो फिर क्या होगा कि ऑमलेट जो है ना वो नीचे से बहुत ही जल्दी डार्क हो जाएगा और ऊपर से ये कच्चा रह जाएगा, क्योंकि इसे हमें दूसरी तरफ पलटना नहीं है। तो आराम से इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर करीब दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे।
इसे पकाते हुए मुझे यहाँ पे करीब तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं करीब ये एटी परसेंट पक चुका है। तो अब इसमें हम ये Maggi डालेंगे। तो Maggi को ना सिर्फ हम आधे हिस्से में ही डालेंगे और ऑमलेट के साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे आधा ही Maggi डाला है, क्योंकि अगर इसमें हम ज़्यादा Maggi डाल देंगे तो जब इसे हम फोल्ड करेंगे तो Maggi जो है ना वो निकलने लगेगा। तो दो अंडे के ऑमलेट में आधा Maggi बिल्कुल परफेक्ट है। ये जो बाकी का बचा हुआ Maggi है ये हम दूसरे ऑमलेट में यूज़ करेंगे। अब इसे हम बहुत ही सावधानी से फोल्ड करेंगे और इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर करीब इसे हम एक मिनट के लिए पकने देंगे। हल्का हल्का सा चारों तरफ से प्रेस करेंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से सेट हो जाए और Maggi जो है ना वो बाहर ना निकले। इसे मैंने एक तरफ से अच्छे से पका लिया है। अब बहुत ही सावधानी से इसे हम दूसरी तरफ पलटेंगे। तो पलटने वक्त आपको ध्यान रखना है कि ये जो ओपन वाला पोर्शन है ना उस तरफ से इसे हमें पलटना है ताकि Maggi बाहर ना निकले। और लो फ्लेम पे ही इस तरफ भी इसे करीब हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ऑमलेट में बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे। बस ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को आपको हाई नहीं करना है, नहीं तो फिर ऑमलेट जो है ना वो नीचे से जलने लगेगा। लीजिए अब ये पूरी तरह से गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। बस इसे हमें निकालने वक्त ध्यान रखना है कि इसे हम दो कलछी की मदद से निकालेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है तो अगर आप एक कलछी से निकालेंगे ना तो ये टूटने लगेगा। आप इसे गर्मा गर्म टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। बच्चे हो या बड़े सभी को ये बहुत पसंद आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरी जितनी भी न्यू रेसिपीज़ हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।